Jay Shri Ram दोस्तों, अयोध्या में भगवान राम के विराट मंदिर की स्थापना हो रही है, जिसमें रामलला के मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी 2024 को होगी। तो मित्रों, सबसे पहले जो है, भगवान राम कौन है? भगवान राम मानव चेतना के धीरोदात्त नायक है राम। पुरुष कैसा होना चाहिए कि कल्पना के साकार रूप है राम। एक पुत्र के आदर्श रूप है राम। एक पत्नी पति के रूप में राम की ही कल्पना करती है। प्रेम के अप्रतम दैवीप्यमान उदाहरण भी हैं राम। राम जिनके जीवन ही ने भारतीय संस्कृति की आधारशिला रखी है, उनके बाल रूप की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को अयोध्या के भव्य राम मंदिर में की जाएगी। तो आइए जानते हैं मित्रों कि बाल स्वरूप रामलला की मूर्ति कैसी है। सबसे पहले मूर्ति के मूर्तिकार अरुण योगीराज जी हैं। उन्होंने कृष्ण शिला या श्यामल शिला पर रामलला की मूर्ति तैयार की है। यह शिला कर्नाटक के उडुपी ज़िले के गुज्जन, गुज्जे गौड़नपुरा से लाई गई है। इसकी लंबाई चार दशमलव दो चार फीट या इक्यावन इंच की है। चौड़ाई तीन फीट की है। और यहाँ जैसा आप देख रहे हैं कि रामलला की मूर्ति जो कि स्थापित की जाएगी, उसका एक चित्र हमारे सामने है। मूर्ति मूर्ति में सबसे ऊपर प्रभु सूर्य की मूर्ति है, जो कि क्योंकि राम सूर्यवंशी क्षत्रिय कुल के थे। सूर्य सूर्य के दाईं ओर शंख और चक्र की आकृति बनाई गई है, जो भगवान विष्णु के हाथों में रहता है। बाईं ओर गदा की आकृति है और और स्वास्तिक चिन्ह भी बाईं ओर ही बनाया गया है। बाईं ओर स्वास्तिक चिन्ह बनाया गया है और दाईं तरफ़ ओम का ओम का चिन्ह बनाया गया है। यह दोनों ही सनातन धर्म के प्रतीक हैं। मूर्ति के सबसे नीचे कमल की आकृति बनाई गई है, जो प्रभु श्री राम के चरण कमलों को दर्शाती है। मूर्ति के सबसे नीचे हनु, दाईं तरफ़ हनुमान जी की मूर्ति बनाई गई है और बाईं तरफ़ गरुड़ की आकृति बनाई गई है, जो भगवान विष्णु के वाहन हैं। मूर्ति में भगवान मूर्ति में भगवान विष्णु के दस अवतारों को अंकित किया गया है। दस अवतारों को अंकित किया गया है, जिसमें दाईं तरफ़ सबसे नीचे मत्स्य अवतार, उसके ऊपर कूर्म अवतार, कूर्म के ऊपर वराह अवतार की आकृति बनाई गई है और उसके ऊपर भगवान नृसिंह की और उसके ऊपर वामन अवतार की आकृति बनाई गई है। दूसरी तरफ़, बाईं तरफ़ सबसे ऊपर परशुराम की मूर्ति परशुराम जी की आकृति और फिर राम जी की आकृति है, प्रभु कृष्ण की आकृति, उसके नीचे है बुद्ध और भविष्य के विष्णु कल्कि की आकृति भी बनाई गई है। रामलला की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा रामानंद संप्रदाय के विधि विधान से होगा। इसका मुहूर्त वाराणसी के पुजारी श्रद्धेय गणेश्वर शास्त्री जी ने निर्धारित किया है। वहीं प्राण प्रतिष्ठा से जुड़े कर्मकांड की संपूर्ण विधि वाराणसी के ही लक्ष्मीकांत दीक्षित जी करेंगे। तो यह राम मंदिर में मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को होगी, जो कि लगभग साढ़े लगभग साढ़े पाँच सौ वर्षों के बाद यह मंदिर बनकर तैयार हुआ है। प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को होगी और पूरे भारत में ही यह एक उत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। आप सभी को भी रामलला के मंदिर के मंदिर के मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की बहुत बहुत शुभकामनाएँ और आप सभी भी इस उत्सव में बहुत ज़ोर शोर से भागीदारी करें। Jay Shri Ram.